मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को। और किस जिले की मौसम ki jankari आप जानना चाहते हैं, हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। चलिए जानते हैं देश भर के मौसम का हाल।
19 मार्च के बीच दिल्ली, यूपी, बिहार सहित इन राज्यों में हो सकती है बारिश, आंधी तूफान का भी अलर्ट। mausam vibhag ने 19 से 20 मार्च 2023 के बीच अलग-अलग इलाकों में आंधी पानी को लेकर येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। महाराष्ट्र और कर्नाटक के इलाकों के लिए ऑरेंज अलर्ट और पंजाब, हरियाणा, दिल्ली एनसीआर और हिमाचली क्षेत्र समेत कई इलाकों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। यूपी के कानपुर में मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। mausam vibhag के अनुसार दिन में स्थितियां सामान्य रहेंगी, लेकिन शाम से बदलाव देखने को मिलेगा। mausam vibhag के पूर्वानुमान के मुताबिक 20 मार्च लगभग तीन दिन तक आंधी, ओलावृष्टि और बरसात के आसार बने रहे हैं। गेहूं की कटाई करने वाले किसानों को इस दौरान सतर्क रहने की भी सलाह दी गई है। इन इलाकों में ओलावृष्टि की संभावना। mausam vibhag की माने तो 20 मार्च तक पश्चिमी हिमालय क्षेत्र में तेज हवाओं के साथ बारिश और ओलावृष्टि देखने को मिल सकती है। वहीं पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सुदूर इलाकों और उत्तर प्रदेश और उत्तर पश्चिमी राजस्थान के इलाकों में ओलावृष्टि देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश, विदर्भ और छत्तीसगढ़ में भी आज ओलावृष्टि हो सकती है। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट की माने तो तेलंगाना, उत्तरी आंतरिक कर्नाटक और आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश और कहीं-कहीं गरज के साथ तेज बौछारें पड़ सकती हैं। वहीं पूर्व और पूर्वोत्तर भारत में बारिश की गतिविधियां हल्की से मध्यम होंगी। इसी के साथ कोंकण और गोवा, केरल और तमिलनाडु में कुछ जगहों पर बारिश संभव है। उत्तर प्रदेश में आईएमडी के पूर्वानुमान के अनुसार एक बार फिर बारिश होने का अलर्ट जारी किया गया है। सुबह से ही मौसम में बदलाव देखने को मिला। बादलों की आवाजाही के बीच पश्चिमी यूपी समेत प्रदेश के 14 जिलों में बारिश होने के अलर्ट जारी किए गए हैं। mausam vibhag की तरफ से लखनऊ में भी बादल छाए रहने के साथ छिटपुट बारिश होने की संभावना जताई गई है। बारिश के साथ ओले गिरने की भी संभावना को देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है। mausam vibhag ने अलर्ट जारी करते हुए पश्चिमी उत्तर प्रदेश समेत यूपी के 14 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। आंचलिक विज्ञान केंद्र लखनऊ के mausam vibhag की ओर से बारिश के अलर्ट में बुलंदशहर, संभल, कासगंज, एटा, फिरोजाबाद, आगरा, हाथरस, मथुरा, अलीगढ़, उन्नाव, रायबरेली, हमीरपुर, बांदा और चित्रकूट जिला शामिल है। इस दौरान इन जिलों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी और बिजली की गरज के चमक भी देखने को मिल सकती है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।